नमस्कार दोस्तो टार्गेट हाई में आप सभी का स्वागत है दोस्तो लैब टेक्निसियन के लिए एक और भरती विक्यापन आ चुका है लेडी हर्डिंग मेटिकल कॉलेज एन एसे सी एट हॉस्पिटल नियो दिली से दोस्तो भरती विक्यापन पब्लिस हुआ डिपार्ट और इसमें नमबर आप पुष्ट कितने सामिल हैं आप से कॉलिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है सारी जानकारी इसमें हम कवर करने वाले हैं आप वीडियो लाश्ट तक जरूर देखिए गया और दोस्तो वीडियो में आंके बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किएं तो सब्सक्राइब भी कर लें साथ में अपने दोस्तों को साथ सेयर करें और ये नोटिफिकेशन के पेडियो के लिए आप टेलिग्राम चैनल को जोइन कर ले हमारे दोरह जितने भी दोस्तों बैकेंसे की जानकारी दी जाती है तो सारे पॉस्टिंग दिया जाएगा नियुजेली में आपका ये पोश्टिंग होगा और ये आपका प्रजेक्ट का नाम है और डिरेक्टली बात कर लेते हैं पोस्ट की तो लैब टेक्निशन के लिए दोस्तों ये पोस्ट रहेगा नंबर आप उस्ट एक ही सामिल किया गाया है और essential qualification की बात करें तो आपके पास BSC MLT जिनके पास दोस्तो BMLT complete है वो इस post के लिए eligible रहेंगे without experience के आप इसमें आवेतन कर पाएंगे BMLT वाले candidate और जिनके पास दोस्तो BSC in life science के साथ complete है वो भी इसमें आवेतन कर पाएंगे life science वाले candidate से दोस्तो इसमें 2 years का experience मांगा जा रहा आपके पास related field में ही experience होना चाहिए 2 years का जिनके पास life science से BSC complete है साथ में दोस्तो इसमें डिप्लोमा वाले भी candidate अपलाई कर पाएंगे डिप्लोमा इन medical laboratory technology जो candidate दोस्तो DMLT complete किये है वो भी इस post के लिए eligible रहेंगे प्लेस आपके पास इसमें 2 years का experience होना चाहिए लैब में ही आपका ये experience होना जरूरी है तब ही आप इस post के लिए eligible है के बाल दोस्तो इसमें जो BMLT complete किये हैं वो without experience के आभेदन करेंगे बाकी BSC Life Science और DMLT वाले candidate से 2 years का experience मांगा जा रहा है और age limit देख सकते हैं 32 years आपको इसमें age limit दिया जा रहा है बात करें दोस्तो salary की तो 20,000 आपको per month basis पे salary दिया जाएगा प्लेस आपको इसमें HR भी मिलने वाला है नेस्ट आप इसमें बात करें दोस्तो आपको apply कैसे करना तो आपको इसमें जानकारी दिया जा रहा है candidate are required carry bio data recent passport size photograph original document pen card अधार card education qualification certificate screening test to conduct on 6 माई को दोस्तो आपका ये interview होगा आपका इसमें जो selection process है interview के basis पे होगा और आपको directly इसमें interview में सामिल होना है इसमें दोस्तो किसी भी प्रकार का आपको application format नहीं दिया जा रहा है आपको अपने bio data resume के साथ ही interview में सामिल होना है आप अपना resume ये CV लेके जा सकते हैं साथ में require document भी आपको लेके जाना होगा और one set दोस्तो आपको इसमें photocopy से भी document के लेके जाना होगा साथ में original document भी लेके जाना होगा pen card या अधार card और education qualification certificate सारे document आपको original form और one set photocopy लेके जाना होगा साथ में आपको पासपोर्ट साइट एक photograph भी लेके जाना होगा और आपको जो interview दोस्तों 6 माई को conduct कराया जाएगा और इसमें timing भी आपको बताया जा रहा नाइन थेर्टी एयम तो सुबह दोस्तों सड़ेना बज़े आपको reporting करना होगा इसके official address पे यह आपको interview के address बताया जा रहा lecture theater near department of microbiology लाल बिल्डिंग यह लिएच यमसी नियो दिली तो दोस्तों आपका लेडि हार्डिंग medical college में ही interview होगा सुबह सड़ेना बज़े आपको reporting करना है 6 माई को आपको यह interview कंडेक्ट कराया जाएगा आपको अपने resume यह CV के माद्दम से interview में सामिल होना साथ में अपना सारे required document आपको वहां पे ल वहां से download कर पाएंगे description box में दोस्तों आपको telegram channel का link मिल जाएगा वहां से आप easy तरीके से join हो सकते हैं और यह notification का video आप download कर पाएंगे दोस्तों जानकारी अच्छी लगे हो तो like जरूर करें साथ में अपने दोस्तों को साथ भी share करें और दोस्तों यदि आपने अभी तक channel को subscribe नहीं कियें तो subscribe जरूर कर ले हम हर दिन ऐसी जानकारी share करते रहते हैं thank you so much